दोस्तों YouTube videos में जो thumbnail ऐड करते हैं उसकी इंपॉर्टेंस के बारे में आप सभी लोग जानते होंगे, और अगर नहीं जानते तो मैं आपको बता दूं कि आप अपने वीडियो को चाहे किसी भी कैमरे से किसी भी क्वालिटी में शूट कर लीजिए, या फिर अपने वीडियोस में एकदम भर भर के वैल्यूज़ ऐड कर दीजिए, या फिर गाइस अपने वीडियो को आप एकदम प्रोफेशनल लेवल पर एडिट कर लीजिए, लेकिन जब तक आप अपने वीडियो में एकदम एच डी क्वालिटी में क्लिकेबल एकदम अट्रैक्टिव thumbnail ऐड नहीं कर लेते तब तक ना तो कोई व्यूअर आपकी वीडियो पर क्लिक करेगा और ना ही उसे वॉच करेगा। सो फाइनली गाइस आज की वीडियो में मैं आपको सिखाने वाला हूं कि आप अपने मोबाइल फ़ोन का यूज़ करके एकदम एच डी क्वालिटी में क्रिएटिव thumbnail कैसे क्रिएट कर सकते हैं, बिल्कुल इन बड़े यूट्यूबर्स की तरह। सो वीडियो को गाइस बिना स्किप किए लास्ट तक वॉच कीजिएगा, और वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिएगा, और इसी तरह का कंटेंट देखने के लिए, इसी तरह के वीडियोस देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए। चलिए बिना किसी तरह के वीडियो को शुरू करते हैं।
दोस्तों सबसे पहले तो आप अपना पिक्सल लैब एप्लीकेशन ओपन कर लेंगे। उसके बाद आप अपने YouTube thumbnail का जो साइज़ है उसको सेलेक्ट करेंगे, ठीक है। उसके लिए आपको थ्री डॉट पर क्लिक करना है। Then यहाँ पर इमेज साइज का एक ऑप्शन नजर आ रहा है, आप इस पर क्लिक करेंगे। इस पर आने के बाद आप कस्टम पर क्लिक करेंगे। यहाँ पर देख सकते हैं YouTube thumbnail, आप इस पर क्लिक करके ओके कर देंगे। इसके बाद गाइस अब आप इसको एक बैकग्राउंड कलर देंगे बढ़िया सा। उसके लिए आप नीचे देखेंगे आपको पाँच ऑप्शन नज़र आ रहे होंगे, पाँच आइकन नज़र आ रहे होंगे। यहाँ पर गाइस आपको जो सेकंड लास्ट ऑप्शन नजर आ रहा है आप इस पर टैप करेंगे। इस पर टैप करने के बाद यहाँ पर आपको कई सारे ऑप्शन नजर आ रहे हैं। तो दोस्तों अगर आपने कोई टेम्पलेट डाउनलोड कर रखा है बैकग्राउंड तो आप फ्रॉम गैलरी पर क्लिक करेंगे और वहाँ से उसको सेलेक्ट कर लेंगे। और अगर आप कोई कलर इसमें देना चाहते हैं तो आप कलर वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे। यहाँ पर आपको दो ऑप्शन नजर आ रहे हैं, एक कलर दूसरा ग्रेडियंट। दोस्तों अगर आपको अपने यूट्यूब thumbnail के बैकग्राउंड में पार्टिकुलर एक कलर देना है, जैसे कि रेड या फिर ब्लू, इस प्रकार से कोई एक कलर देना है तो आप कलर पर क्लिक करेंगे। और अगर आप ग्रेडियंट पर क्लिक करते हैं तो यहाँ पर गाइस आप दो या दो से अधिक कलर को मिक्स करके कुछ इस प्रकार का बैकग्राउंड तैयार कर सकते हैं। इसके लिए आप प्लस वाले आइकन पर क्लिक करेंगे और कलर वाले आइकन पर क्लिक करेंगे। आप अपने अकॉर्डिंग यहाँ से कोई भी कलर चूज़ कर सकते हैं जो भी आप रखना चाहते हैं इस प्रकार से। तो दोस्तों यहाँ पर मैं आपको आज इस वाले बैकग्राउंड पर, इस वाले कलर पर एक thumbnail बनाकर दिखाने वाला हूँ। तो यहाँ पर अब मैं सही वाले आइकन पर क्लिक कर दूँगा, ठीक है दोस्तों। उसके बाद आप देखेंगे आपको ऊपर कुछ आइकन नजर आ रहे हैं, आपको प्लस वाले पर टैप करना है। यहाँ पर आपको फ्रॉम गैलरी पर क्लिक करना है। इसके बाद आप अपनी गैलरी में एंटर हो जाएंगे। गैलरी में आने के बाद गाइस आपको यहाँ पर आकर कुछ इस प्रकार से ये वाला टेम्पलेट जो है वो इसको सेलेक्ट कर लेना है। इस तरह के गाइस टेम्पलेट्स जो हैं वो आप गूगल से डाउनलोड कर सकते, बहुत ही ईजिली डाउनलोड हो जाते हैं। अगर नहीं कर पाते हैं तो मुझे कमेंट कीजिएगा, मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में इसका लिंक जो है प्रोवाइड करा दूंगा। उसके बाद आप सही वाले आइकन पर क्लिक करेंगे। उसके बाद गाइस यहाँ पर आप जो नीचे देख रहे हैं लेयर वाला जो आपको आइकन नजर आ रहा है, उसके पास में एक और आइकन आपको नजर आ रहा है हॉरिजॉन्टल का, आप इस पर टैप करेंगे। इसको स्क्रॉल करते हुए कुछ नीचे आएंगे। Then यहाँ पर आप देख सकते हैं इरेज कलर, आप इस पर टैप करेंगे। इस पर टैप करने के बाद इसको सिंपली इनेबल करके सही वाले आइकन पर क्लिक कर देंगे, ठीक है दोस्तों। उसके बाद आपको कहना है, आपको इसको स्क्रॉल करते हुए नीचे आना है। Then यहाँ पर कलर वाले आइकन पर टैप करना है, इसको इनेबल करना है। इसको इनेबल करने के बाद आपको यहाँ पर व्हाइट कलर सेलेक्ट कर लेना है कुछ इस प्रकार से। उसके बाद आप इस पीएनजी इमेज को अपने अकॉर्डिंग छोटा या बड़ा करके कुछ इस प्रकार से दोस्तों सेट कर लीजिए। सो फ्रेंड्स मैंने यहाँ पर इसको सेट कर लिया है। उसके बाद आपको क्या करना है, आपको यहाँ पर लेयर वाले आइकन पर क्लिक करके इसको लॉक कर लेना है, जिससे कि ये हमारा हाथ लगने से कहीं हिले ना। तो मैंने यहाँ पर इसको लॉक कर लिया है। तो दोस्तों इसको लॉक करने के बाद आपको फिर से प्लस वाले आइकन पर टैप करके अपनी गैलरी में एंटर होना है और इस बार आपको अपना एक पीएनजी इमेज सेलेक्ट कर लेना है।
जो भी आपने बैकग्राउंड इरेज करके यहाँ पर रख रखा हो। तो दोस्तों अगर आपको बैकग्राउंड इरेज करना नहीं आता है और आप सीखना चाहते हैं तो इसके ऊपर मैंने पार्टिकुलर एक वीडियो बनाया हुआ है जिसका लिंक मैं नीचे डिस्क्रिप्शन में और ऊपर आई बटन में प्रोवाइड करा दूंगा, आप इसको भी देख सकते हैं इस वीडियो को कंप्लीट देखने के बाद। तो दोस्तों अपनी इमेज को आप इस प्रकार से सेलेक्ट करेंगे और सेट कर लेंगे, then आप इसको भी लॉक कर देंगे। इसको लॉक करने के बाद गाइस अब बारी आती है अपना टेक्स्ट ऐड करने की। तो इसके लिए आप क्या करेंगे, आप प्लस वाले आइकन पर क्लिक करेंगे और ऊपर देखेंगे आपको एक टेक्स्ट का ऑप्शन नजर आ रहा है, आप इस पर क्लिक करेंगे। सो फ्रेंड्स देख सकते हैं यहाँ पर टेक्स्ट बॉक्स आ गया है। अब आप यहाँ पर पेंसिल का आइकन देख रहे हैं एडिट, आप इस पर क्लिक करेंगे और यहाँ पर आप अपना टेक्स्ट ऐड कर लेंगे। सो गाइस फॉर एग्जाम्पल के लिए मैं यहाँ पर एक thumbnail बना के दिखाता हूँ कि thumbnail kaise banaen. तो चलिए इसके लिए मैं यहाँ पर कुछ टेक्स्ट ऐड करता हूँ। तो सबसे पहले तो मैं टाइप करता हूँ thumbnail. तो दोस्तों मैंने यहाँ पर टाइप कर दिया है thumbnail, then मैं ओके पर क्लिक करूँगा। ओके पर क्लिक करने के बाद गाइस आपको क्या करना है, आपको इसको स्क्रॉल करते हुए नीचे आना है। Then यहाँ पर आपको कलर पर टैप करके इसके लिए एक बढ़िया सा इसको कलर देना है। तो मैं यहाँ पर जो है ऑरेंज कलर यहाँ पर इसको इस प्रकार से दे देता हूँ। Then आप सही वाले आइकन पर टैप करेंगे। उसके बाद स्क्रॉल करते हुए और नीचे आएंगे तो फॉन्ट वाले पर गाइस आप क्लिक करेंगे। Then font वाले पर क्लिक करने के बाद आप देख सकते हैं पिक्सल लैब एप्लीकेशन में आपको बाय डिफॉल्ट बहुत सारे फॉन्ट्स मिल जाते हैं। लेकिन गाइस अगर आप चाहें तो आप अपना फॉन्ट कोई भी डाउनलोड करके यहाँ पर ऐड कर सकते हैं, जैसे कि मैंने कर रखे हैं। तो यहाँ पर आने के बाद आप क्या करेंगे, आप यहाँ पर देख सकते हैं आप अपने अकॉर्डिंग कोई भी फॉन्ट दोस्तों यहाँ पर सेलेक्ट कर लेंगे। तो चलिए मैं यहाँ पर इस वाले फॉन्ट को सेलेक्ट करता हूँ, then okay पर क्लिक कर देंगे। अब दोस्तों आप इसको अपने अकॉर्डिंग छोटा या बड़ा करेंगे कुछ इस प्रकार से। Then guys मैं यहाँ पर इसको थोड़ा सा रोटेट कर देता हूँ जिससे और अट्रैक्टिव लगेगा देखने में। तो दोस्तों यहाँ पर मैंने इसको थोड़ा सा देख सकते हैं आप रोटेट कर दिया है। Then guys यहाँ पर आप इसको स्क्रॉल करते हुए नीचे आएंगे, यहाँ पर आप देख सकते हैं शैडो का ऑप्शन नजर आ रहा है, आप इस पर क्लिक करके इसको एनेबल करेंगे। Then guys नीचे देख रहे हैं आप ब्रश रेडियस, आप इसको अपने अकॉर्डिंग कुछ इस प्रकार से थोड़ा कम या ज़्यादा करेंगे। मैं फाइव पे सेट करता हूँ। Then आप देख सकते हैं ऑफसेट एक्स ऑफसेट वाई, आप अपने अकॉर्डिंग इसको कुछ इस प्रकार से सेट कर लेंगे। मैंने यहाँ पर कुछ गाइस कुछ इस प्रकार से इसको सेट कर लिया है, आप इसी प्रकार से सेट कर सकते हैं। Then guys आप इसको भी लॉक कर लेंगे। इसको लॉक करने के साथ ही गाइस आप इसको कॉपी भी करेंगे। अब हम अपना यहाँ पर नेक्स्ट टेक्स्ट जो है ऐड करने वाले, तो यहाँ पर देख सकते हैं गाइस हमारा जो टेक्स्ट ऐड करने का काम था वो ऑलमोस्ट कंप्लीट हो गया है। तो अब यहाँ पर कुछ हम एलिमेंट्स ऐड करेंगे। इसके लिए आप फिर से अपनी गैलरी में एंटर होंगे। Then guys यहाँ पर आने के बाद मैं यहाँ पर जो यूट्यूब का जो लोगो है मैं इसको सेलेक्ट करूँगा। तो आप भी इसको डाउनलोड कर सकते हैं, गूगल पर आपको मिल जाएगा। तो यहाँ पर मैं इसको यहाँ पर कुछ इस प्रकार से गाइस इस प्रकार से यहीं पर सेट कर दूंगा। ठीक है दोस्तों, मैंने यहाँ पर इसको सेट कर दिया। और साथ ही साथ गाइस मैं यहाँ पर एक और लोगो यूट्यूब का सेट करने वाला हूँ। उसके लिए मैं फिर से गैलरी में एंटर हो जाऊँगा अपनी, और यहाँ पर देख सकते हैं ये वाला लोगो है जो मैंने यहाँ पर इसको सेलेक्ट किया। और सेलेक्ट करने के बाद यहाँ पर मैं इसको भी कुछ इस प्रकार से छोटा करूँगा दोस्तों। और छोटा करने के बाद थोड़ा सा मैं इसको रोटेट करूँगा, थोड़ा सा मैंने रोटेट किया। Then guys मैं यहाँ पर इसको कर दूंगा बैक, ठीक है, यहाँ पर टू बैक, टू बैक कर दिया। Then guys अब इसको भी मैं यहाँ पर लॉक कर दूंगा। मैंने यहाँ पर दोनों एलिमेंट्स को लॉक कर दिया है। उसके बाद गाइस यहाँ पर अब मैं अपना कुछ और एलिमेंट्स ऐड करूँगा। इसके लिए फिर से गैलरी में जाएंगे। गैलरी में जाने के बाद यहाँ पर आप इस प्रकार के पीएनजी को यहाँ से सेलेक्ट करेंगे और सेलेक्ट करने के बाद दोस्तों आप इसको कुछ इस प्रकार से बड़ा कर लेंगे। ठीक है दोस्तों, बड़ा करने के बाद आप इसको भी बैक करेंगे और यहाँ पर कुछ इस प्रकार से सेट कर लेंगे अपनी इमेज के पीछे। देन गाइस आप इसको भी लॉक कर देंगे। तो दोस्तों इसको भी लॉक करने के बाद आप फिर से बैक आएंगे और फिर से आप अपनी गैलरी में जाएंगे और गैलरी में जाने के बाद आप इस बार इस वाले इमेज को सेलेक्ट करेंगे। देन आप इसको जो लोगो हमने यहाँ पर सेट किए हैं यूट्यूब के, इसके पीछे ले जाकर गाइस आप इसको बैक करके इसको भी यहाँ पर लॉक कर देंगे ताकि ये भी हिले ना। देन गाइस इतना सब होने के बाद हमारा जो thumbnail है वो तैयार हो गया है। लेकिन गाइस हमारा जो फोटो है इस पर अभी हमें थोड़ी एडिटिंग करना बाकी है। इसके लिए आप लेयर पे जाएंगे और अपना जो फोटो है गाइस आप इस पर टैप करेंगे। उसके बाद आप बैक आने के बाद आप इसको स्क्रॉल करते हुए नीचे आएंगे। देन आप यहाँ पर शैडो वाले पर फिर से क्लिक करेंगे और इसको इनेबल कर देंगे। इसको इनेबल करने के बाद गाइस यहाँ पर आप देख सकते हैं आप इसको थोड़ा सा अपने अकॉर्डिंग कुछ इस प्रकार से सेट कर लेंगे। जैसे भी गाइस आपको पसंद है आप अपने अकॉर्डिंग सेट कर लेंगे। तो मैं यहाँ पर कुछ इस प्रकार से इसको सेट कर लेता हूँ। आप चाहें तो मेरे जैसे ही सेट कर सकते हैं। देन गाइस इतना सब करने के बाद हमारा thumbnail है जो बनके तैयार हो गया है। तो अब बारी है कि हम इसे अपने मोबाइल फ़ोन में एचडी क्वालिटी में कैसे डाउनलोड कर सकते हैं, कैसे सेव कर सकते हैं। तो इसके लिए आप थ्री डॉट पर क्लिक करेंगे, एक्सपोर्ट इमेज का आपके सामने एक ऑप्शन आ रहा है, आप इस पर टैप करेंगे। देन गाइस यहाँ पर आपको क्वालिटी का ऑप्शन नजर आ रहा होगा, आप डिफॉल्ट पर क्लिक करेंगे और यहाँ पर जो रेजुलेशन है उसको अल्ट्रा पर सेट करके देन गाइस आप ऊपर देख रहे हैं सेव टू गैलरी, आप इस पर क्लिक कर देंगे। सो गाइस क्लिक करते ही देख सकते हैं इमेज सेव। तो आपकी इमेज, आपका जो thumbnail है वो सक्सेसफुली आपकी गैलरी में सेव हो गया है।
तो दोस्तों इस प्रकार से आप भी अपने यूट्यूब वीडियोस के लिए एकदम एचडी क्वालिटी में क्रिएटिव thumbnail तैयार कर सकते हैं और उसे अपने वीडियोस में यूज़ कर सकते हैं। आई होप ये छोटी सी वीडियो आप लोगों के लिए यूजफुल रही होगी। वीडियो पसंद आई हो तो लाइक कीजिए और इसी तरीके की वीडियोस देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए। चलिए दोस्तों जल्दी मिलते हैं आपसे एक और वीडियो के साथ, तब तक के लिए मुझे दीजिए इजाज़त। Thank you so much for watching this video. जय हिंद, जय भारत।